लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें सब्सक्राइब राभों जानता है क्या है कया सब्सक्राइब सब्सक्राइब गाली अजो प्रेस्थ किसे को नहीं बाठ निकाल लिया उसने तुम्हे धखका दिया है घंज हम यहां के महराज महरा और यह हमारी कौन है यह आपकी बेटी है थे हमारी जी न कैसे हो जोई उसके बटमी जी के साथ हमारी बेटी को गाली दी नहीं है उसके मुझे गाली निकली कैसे? वह फट्टा है कि चर्वी चर्वी किससे पूचके चर्वी? मैं काम करता हूँ, पहले उसकी चर्वी उतारता हूँ, फिर उसके पूचों चर्वी कैसे चर्वी? वह वह बन्दूग ची किन्डे हमारे साथ आओ, मुनीम जी पार्लिमेंट समालो, पार्लिमेंट समालो, वह यह आम बचने न पाए, तरकार मुझे पर बात में हम जिए हम जिंदिगी भर तक तुमें अपने कदमों में रोता हूँआ देख सकते हैं, लेकिन अपनी बेटी की तो यह सारे के सारे आम एक बाइल गारी में डाल के हमारी हाईली में पहुचा दो यह लो तानो तुम्हारी लूट मार को खतम करके तुम्हारी जबरदस्ती की हुकूमत को उजाण्या वाला हिम्मत वाला क्या मतलब इतने सारे आमों के बदले सोरदके देखर तुम इस गरिब का खुन चुतना चाहते हो लगता है गावं में नए आया हो तुम हमारा कुछ नहीं बिगार सकते हाँ मैं तुम्हारा कुछ नहीं बिगार सकते मैं यहां से चूप चाप चला जाओंगा और मेरे जाने के बाद तुम्हारे चेहरे पर एक जंग जितने वाली मुस्कराट आ जाएगी और जब तुम अपने घर जाओगे और घर जाकर हराम की कमाई से पकायवा खाना खाने के बाद आराम करोगे अचानक आजी रात को, तुम्हारी खाट चलने लगेगी, तुम्हारी आँख खुल जाएगी, तुम सोचोगे, ये भगवान, ये खाट खाँ जारी है, तुम उटने की कोशिश करोगे, मगर उटने ही पाओगे, तुम लाचार देखते जाओगे, और चार पर आगे बढ़त से ट्रेन तुमारी तरफ बढ़ती आएगी, बढ़ती आएगी, बढ़ती आएगी, आ गवी, तुम्हारे चोड़े चोड़े टुक्रे करते होए निकल जाएगी, दूसरे दिन सारा गाउ कहेगा, विचारा शेर सिंग, हराब की मौत मारा गया, सब लोग तुमारी मौत पर हम इको डराते हों? बंदोक से? अब क्या करोगे? इसमें तो गोलिया भी नहीं हैं, इसे चूले में फेक दो. हमारी बंदूक हमी से छीनकर, हमारी गोलिया हवा में जाया करके हम पे रोब जमाने वाला कौन है? कहां से आया है? दिली से आया हूँ. दिली से? हाँ, दिली से, मुझे तफ्सीश के लिए भजया गया है गौर्रमेंट को तुम्हारी बिना फटक की रेलवे लाइन की कहानियों को पता चल गया है अब मैं दिली से मिलिटरी लेकर आऊंगा और तुम्हें जेल के हवा कहलाऊंगा देखा देखा ये बेल डेखा कैसे मस्त हैं वो आदमी ने अभी खरीब के लाया है तो चलो, बेल गारी में बैटकर हवा खा कर आएंगा जिली से जिली से लो जबो, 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 रजबभार रेल लाइए, काभू में दिली आयो फज़नो झाला यहाँ पाला कोई पाला पाला धाल कोई कोई मुझे बहुत अफसर है कि तुम बेल गाड़ी से गिर गई कहीं चोड़ बड़ तो नहीं लगी कपने खराब होगे यहां खराब होगे जदा जंगली बत्तमी हाथ मत लगाना वर्ना वर्ना क्या मैं काट लोंगी काट लेगी अरे लड़की है यह जानवर इस्टर रभी तुम राम नंगर में बनने वाले डैम के एंजिनियर अपांट किये गए हो फॉरन वहां जाके डैम क के लिए क्वार्टर का बंदवस कर दिया गया है थेंकियो सर्व अल्डी बेस्ट थेंकियो वरी मगड़ी मगड़ी तो फिर इनमें माल आ रहा है माल कैसे माल इस गाउं की नदी पर एक डैम बन रहा है ना उसके लिए ट्रकों में सामान आ रहा है सच बेटा आपकी कसम पिता जी देखा आपको घबरा के भागलपूर हो रहे थे मेरे होते वे आपको डरनी की क्या दरूबत है हमसे पहले तो तू भाग रहा था भे अबे ठीक नहीं तो इस गाउं के नदी पर बान बन रहा है तुम्हें काम करो पहले करो इस डैम का इंजिनियर काउने उसे हमारे अच्छास की दावत पर बुलाओ मा यही वो कौर्टर है जो गौर्मेंट से हमें मिला है अच्छा मां कैसे लगा यह नया घर बहुत अच्छा है बेटे मैं हमेशे भगवान से प्रास्टा कर दी थी कि मेरा बेटा जब भी इस गौव में बढ़ा होकर आए तो इंजिनियर बन कर आए आज भगवाने मेरे इच्छा पूरी कर दी मां अब हमें इस लड़की की शादी कर देन जाए यह नया जाए आए यह नया अच्छा लगेगा नहीं बाबाई जिद मत करो एंपर कहए तो माल लेया करें अब अरे पा वबबागी को कभ से बाभरी इस प्रास्चा है यह सुनते है नहीं अरे गोविन तुमारा क्या ख्राल है यह गंबला यह अच्छा निका निया जोड़ों से टकला लाने का मतलब यह नि कि तुम आस्मान के उतरो यह गमला यही लगेगा और हर आने जाने वाले के नज़र पहले इस से पढ़े एक मिनिट एक मिनिट तुम एक नया गमला ले आओ तुम्हे जहां अच्छा लगता तुम महां लगा दो बीज़र अभी तुम्हें कितने जगड़े मिटाता रहेगा जगड़े के बग़र इने भूंख नहीं लगती और खाना खाने के बाद यह जगड़ा ना करें तो इनका खाना हाजम नहीं होता इंका जगड़ा मिटाने का एक ही तरीका है इन तोनों की शादे कर दो देखिए मुनिम जी, मुझे काम करने दीजे, मेरा दिमाग मत चाटिए मैं यहाँ डैम के लिए जगह तलाश करने आया हूँ बेकार लोगों की बेकार जमीने बिगवाने नहीं आया क्यारे इंजिनियर बाबू, अगर तुमने शेर सिंग की बात नहीं मानी तो तुम्हारी नोकरी गोदावरी हो जाएगी मिस्टर नाराइंदास गोपाल दाथ, अगर आपने बकवास बंद नहीं की तो मैं आपको भिलाई भेज कर, वहां की लोहा पिगलाने की भट्टी में डलवा कर जमशेदपूर बना कर, टाटा नगर में फिकवा दूँगा में यह नकल करते हो, मैं गोदावरी की बात करता हूँ, तुम भिलाई की बात करते हो यह कूटो पैंट क्या पैंट लिया, अपने आपको राज़कोट समझ बैठे हमसे उलचोगे, तो हम तुमारा पठान कोट बना देंगे, याद रखना अगर तुम यह थोड़ी देर भी और ठेरे, तुम मैं तुम्हें कश्मीर से भगा कर जमू में गिरा कर, दिल्ली में उठा कर, भोपाल में घुमा कर, मदरस में नचा कर कन्या कुमारी में ठोकर मार कर, ठोकर मार कर, लंका के समूंदर में फेख दूँगा, अब जाते हो या सरकार, वो इंजीनर तो बड़ा ही अकड़ा हुआ बांबू निकला, वो छाच औ शर्बत के चकर में पढ़ने वाला नहीं है और अगर हमने कोई जबरदस्ती की, तो हमारा इचाज बनाकर हमें पिलाके निकल जाएगा नारायन दास, तुम्हारा नाम नारायन दास के बजाए गदेदास होना चाही था सही वक्त पर सही राग अलापा करो, और मौका देखके मंत्र पढ़ा करो अगर कोई पंडित साधी के मंदप में अर्थी का मंत्र पढ़ने लगे जानते हो लोग क्या करेंगे उसे उसे मार मार के मुर्दे के साथ कफन में लपेट का उसे चिता में जला देंगे सही वक्त पर सही मंत्र पढ़ा करो मैं वाँ धंदे की बात करने किया था या मंतर पढ़ने किया था यही कमी है ना तुम में अगर तुम सही वक्त पर सही मंतर पढ़ते तो आज हम नौकर और तुम मालिक होते आज यह तो सही आप देखो, सही मंत्र पढ़के हम उस इंजिनियर को किस तरह अंजीर बनाते हैं। वाँ, सरकार ने बहुत अच्छा मकान दे दिया रहने को। बंदुक ची, अंदर बोलो हम आये हैं। तुम? जी हाँ मैं, मैं ही इंजिनियर रभी हूँ। तो उस रोज मुझे तुम ने क्यों कहा था कि तुम दिली चाह हूँ। वो तो मैंने मजाग किया था। क्या है इंजिनियर बाबू। मेरे पास एक 200 एकर फालतू जमीन है, बिल्कुल बेकार पड़ी हूई है। अगर आप गौर्मेंट से सफारिश करके वहाँ एक डैम बनवा देंगे, मेरी फालतू जमीन बिग जाएगी। और आपको बेकार जमीन के बदले सरकार से अच्छी किमत मिल जाएगी। लेकिन इसमें मेरा क्या फाइदा होगा। बैवा, क्या सवाल पूछा है। तुम्हारी मेरी खुब जमेगी। सलो भाई, हमारी तुम्हारी दोस्ती के लिफाफे पर ये 10,000 रुपय का छोटा सा इस्टाम्प। ठाकुछ साथ, मेरी एक मा है जिसकी मैं पूजा करता हूँ। जिसके हाथों में मैं अपने कमाई रख दिया करता हूँ। ताके उसके आशिरवाद से मेरी कमाई में और बरकत हूँ। इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप ये। हाँ हाँ हाँ, मैं बुलाओ, बुलाओ देवी तुम धन्य हो, सच मुझ पूजा के योगी हो। कि तुमने आजकल के जमाने में ऐसा बेटा जना है। तुमने बेटा नहीं जना देवी, एरा जना है। ख्याकूर, आज जिस हाथ पर तुम दस हजार रुपे रख रहे हो। याद है उस पर एक दिन तुमने दस रुपे रखने से इंकार कर दिया था। सावित्री तुम? हाँ, वही मजलूम औरत जिसको तुमने बरबाद कर दिया था। जिसने एक दिन तुम्हारे दर पर खड़े होकर अपने बेटे को शहर भेजने के लिए तुमसे दस रुपिय मांगे थे। मैं वही सावित्री हूँ, जिससे तुमने धुदकार कर बेईज़त करकर अपने घर से निकाल दिया था। मैं वही सावित्री हूँ। यह रवी तुमारा बेटा? हाँ, रवी मेरा ही बेटा है। जिससे तुम तबेले साफ करवाना चाहते थे। भैसे धुलवाना चाहते थे, जिसके सर पर हाथ रखकर उस दिन मैंने अपने सुहा की कसम खाई थी, आज मेरी ओ कसम पूरी हो गए, तक भी ने तुम्हें नीचे गिरा दिया और मेरे बेटे की उंचाई पी खड़ा कर दिया, बस करो सावित्री बस, मेरा काफी अपमान कर च पूरी हो, तुम्हारे सीरे में दिल की जगा लोटो का बंडर रखा हुआ है, उस दिन तुमने उस डॉक्टर को डड़ा धमका कर, उसकी मजबूरी का फाइदा उठाकर, उसकी जबान को खरीद लिया था, और आज तुम यहां मुझे खरीदने की उमीद साए हो, लेकिन त जितनी भी तालिम हासिल की, जितनी भी किताबे पड़ी हैं, उन किताबों की लिखाई, मेरी मा की मेहनत की पसीने से लिखी हुई है, ऐसे इमानदार बाप और देवी समान मा की ओला से बेमाने की उमीद रखने वाला इंसाम, दुनिया में सबसे बड़ा बेवकुष कहलात बच्चे, तुमने सिर्फ सहर की कालिज में पड़ाई की डिगरी लिये, मैंने इस दुनिया की कालिज में तजर्बे की पड़ाई हासिल की, मैंने बड़े-बड़े इमानदारों को तेज बक्ती का नारा लगाते हुए देखा है, चार पठके परते हैं ना, अकल खुद ब को टिकाने आ जाती है, इसलिए मेरी राय है, मुझे भासन मत देना, मैं सुवा साम लोगों को भासन दिया करता हूँ, मेरे रास्ते में आने की कोशिस मत करना, कदम कदम पर भारुत बिचा हुआ है, चीजड़े उर जाएंगे तुमारे, कोई पहचान नहीं पाएगा कि त कि उसे समत करना, क्योंकि जानते हूँ, इनकलाबियों के जंड़े का रंग लाल होता है, कहीं ऐसा नहीं हो, कि उसे लाल रंग देने के लिए तुमारा खून इस्तमाल करना पड़े, मिस्टर शेर सिंग, इनकलाब तो जरूर आएगा, लेकिन देखना ये है, कि उस लिए और चुपचाप चला जाए, कहीं है, तो साप का सर कुचल डाले हैं, नहीं नाराएंदास, हम उन लोगों में से नहीं हैं, जो साप का सर कुचल कर उसे मार डालते हैं, हम उन लोगों में से हैं, जो साप का सर पकड़ लेते हैं, और उसके बाद उसके जहरी ले दातो निकाल कर उसे नचाथ हैं और पैसा कमाते हैं यह रही भी भी बहुत खतरनाक साब है हम उसके सर उठाने का इंतिजार करेंगे और जैसी हम सर उठाएगा हम से ख़्डाक से पकड़ लेगे मैं सुना है साप को बीन की धुन बहुत पतं है, बीन सुणिये के बाद उस सर उठाता है और फन भैला देता है तो फिर जाओ और मालूम करो ये का उन सी बीन पर सर उठाएगा, इसकी पसंद क्या है ये किस से प्यार करता है, फॉरं चान बीन सुरू करो ये तुम्हारा भाई किस मिट्टी का बना हुआ है अभी-अभी गाउ में आया है और आते हैं लोगों के दिलों पर छाग या है कोई खास बात तो जरूर है उसमें खास बात ये है कि वो अपनी जबान के और सूल के पक्के जो बात कहती वो पत्थर की लगी दुनिया इधर के उदर हो जाए पर वो अपना कहा जरूर करेंगी अगर वो इतने पक्के हैं तो उन्से को न हमारी शादी की बात भी पक्की करते है और साथ-साथ मुझे डैम पर एक छोटा मोटा कॉंट्राइक भी दिलवा दे वाफ बहुत चाला खो लड़कियां कभी अपनी शादी की बात करते हैं तुम्हीं जाके करो ना फिगर मैं खुद ही फिसल रहा हूं ये कैसा गाउं है मैं कैसे फिसल सकता फिसलना तो चाहिए नहीं था लड़की है या कुटुब मिनार दिली का चान नी चौँ आगरे का मुम्ताज महिल बरेली की हवेली और हैंतराबाद की चिकन बिर्यानी बाबु जी आप क्या बोल रहे हैं मेरी तु खुद समझ में नहीं आ रहा है अफसोर, लानत, लानत है मुझे हैं मेरा सर शरम के मारे अपने आप आपके कंदे पे ढूआ जुका जा रहा है अबे मैं कौन है तू एक तो अबे उपर से कौन है तू पकलिन्तर्स चांतरू कौन हम ई कौन हो तुम अरे इस गाउं के मालिक, सरकार, परवर्दिगार, शेर सिंग बंदूक वाले का करीबी रिष्टेदार तो शेर सिंग बंदूक वाले के आप करीबी रिष्टेदार हैं मेरा नाम है भूशन, प्यार से लोग मुझे बुशी कहकर भी पुकारते हैं पुशी, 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 आप बता सकते हैं कि उनके घर तक कैसे पहुचा जा सकता है हाँ, हाँ, जरूर, लेकिन भूशन साथ इस गाउं का असूल है कि आँख के अंधे को मर्द हाथ पकड़ कर मंजिल तक ले जाते हैं और अकल के अंधे को औरते ले जाती हैं, आप कौन सा वाला हथ पसंद करेंगी इस तरह, दूसरा टाइप औरत वाला तो फिर आँखे बंद करो, शाबाज, खोलना नहीं आँखे, चमपा, पुशन साथ को घर तक ले जा, चलो चलो क्या हाथ है, उचली चली रे पंतंगी, चली चली रे, उची पांके पार, क्या नाजू कहाँ थे देखो बाबजी, अब आँखे मत खोलो ने, मैं, मगर मैं यह नीचे कहां जा रहा हूँ, यह धलांग कैसी है बाबजी यह नज्दीक यह आँप जल्दी पहुदाई